Welcome to JOHNACADEMY, this is Shahul John. आज हम पढ़ने जा रहे हैं gandhi ji द्वारा किए गए दांडी मार्च के बारे में। इसमें हमने कुछ शॉर्ट नोट्स बनाए हैं जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं दांडी मार्च के बारे में। दांडी मार्च, जिसे नमक मार्च और दांडी satyagraha के नाम से भी जाना जाता है, mohandas करमचंद gandhi के नेतृत्व में एक अहिंसक सविनय अवज्ञा आंदोलन था। तो दांडी मार्च को किसके नाम से जानते हैं? नमक मार्च भी कहते हैं, यानी कि salt march, दांडी satyagraha भी कहते हैं, जो कि gandhi ji द्वारा लीड किया गया था। इसे 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक ब्रिटिश नमक एकाधिकार के खिलाफ कर प्रतिरोध और अहिंसक विरोध के प्रत्यक्ष कार्रवाई अभियान के रूप में चलाया गया था। तो ये 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक चलाया गया था। क्यों चलाया गया था? क्योंकि अंग्रेज जो थे, जो ब्रिटिशर्स जो थे, जो ब्रिटिश थे, वो नमक पर अपना एकाधिकार रखते थे, यानी अपना ही अधिकार रखते थे और किसी को अधिकार उसका देते नहीं थे। तो उसके खिलाफ में gandhi ji ने दांडी मार्च चलाया था। gandhi ji ने 12 मार्च को साबरमती से अरब सागर तक दांडी के तटीय शहर तक 78 अनुयायियों के साथ 241 मील की यात्रा की। तो gandhi ji ने तब क्या करा, साबरमती से, 12 मार्च की बात है, gandhi ji ने साबरमती से अरब सागर तक दांडी के तटीय शहर तक 78 अनुयायी लिए और 241 मील की यात्रा की। इस यात्रा का उद्देश्य gandhi और उनके समर्थकों द्वारा समुद्र के जल से नमक बनाकर ब्रिटिश नीति की अवहेलना करना था। जैसा कि हमें पता है कि ब्रिटिश सरकार अपना अधिकार रखती थी, अकेला अधिकार रखती थी, एकाधिकार रखती थी। इसके विरोध में gandhi ji ने एक दांडी मार्च करा था, यानी कि दांडी यात्रा करी थी, और इन्होंने ब्रिटिश का ये कानून तोड़ दिया था कि उनका ही अधिकार है सिर्फ नमक पर, और जब वो नमक बना लेते हैं तो उनका ये विरोध हो ही जाएगा अंग्रेजों का। तो उन्होंने क्या करा, उनके समर्थकों द्वारा समुद्र के जल से, समुद्र के जल से क्या करा, नमक बनाया और ब्रिटिश नीति की अवहेलना करी, यानी कि समुद्र के जल से नमक बनाकर ब्रिटिश की नीति को उन्होंने तोड़ डाला। दांडी के की तर्ज पर भारतीय राष्ट्रवादियों द्वारा बंबई और कराची जैसे तटीय शहरों में नमक बनाने हेतु भीड़ का नेतृत्व किया गया। फिर क्या हुआ, दांडी यात्रा जैसे ही और भी कई चीज़ें ऐसी ही की गई देश के अंदर जिसको तर्ज बनाया गया, डांडी को तर्ज बनाया गया। तो भारतीय राष्ट्रवादियों ने क्या करा, बम्बई में और कराची में उसके तटीय शहरों में नमक बनाया और उनके कानूनों को तोड़ तोड़ डाला। सविनय अवज्ञा आंदोलन संपूर्ण देश में फैल गया। जल्द ही लाखों भारतीय इसमें शामिल भी हो गए। ब्रिटिश अधिकारियों ने साठ हजार से अधिक लोगों को गिरफ्तार कर लिया। जब ये नमक नमक कानून तोड़ा गया, जब ये नमक कानून तोड़ा गया, डांडी मार्च निकाला गया, उसके चक्कर में अंग्रेजों ने क्या करा, ब्रिटिश अधिकारियों ने क्या करा, साठ हजार से अधिक लोगों को गिरफ्तार कर लिया और पाँच मई को गांधी जी के गिरफ्तार होने के बाद भी ये satyagraha जारी रहा। पर पाँच मई को जब ये गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया तब ये satyagraha फिर भी चालू रहा। तो ये थी डांडी मार्च के बारे में कुछ स्टोरी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।